अब मुझे यहाँ से जम्मू जाना है। उधर पठानकोट साइड में चाय दुकान सब भी नहीं खुला है। साफ सफाई का अच्छा ध्यान रखा गया है। प्लेटफॉर्म पे तो एक भी लोग नहीं है। पुराना रेलवे स्टेशन है। अभी तो काउंटर बंद है, काफी सन्नाटा है और कोई है भी नहीं। अब सनराइज हो रहा है। ट्रेन तो है 3 बजे। 4-5 घंटा का जर्नी करना था इसलिए हम रुक गए। थोड़ा सा व्यू वगैरह ही देखेंगे।
Hello and good morning guys, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। तो अभी मैं बैजनाथ में हूँ और सुबह का अभी 6:45 हो गया है। एक्चुअली हम 5 बजे ही उठे। उठने के बाद फ्रेश व्रेश हुए, कपड़ा उपड़ा पहने। काफ़ी ठंड था बाहर, तो अंधेरा था इसलिए निकले नहीं रूम से। अब थोड़ा सा उजाला हुआ है, चलिए निकलते हैं यहाँ से। थोड़ा सा मौसम फ्रेश हुआ है। पहले चलते हैं बस स्टैंड, फिर बस स्टैंड से लेंगे हम बस पापड़ोला के लिए। जय हो महादेव। रात में ये टेम्पल इतना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। अभी शिवरात्रि की वजह से इसे सजाया गया था तो लाइट वाइट लगाया गया है। अभी तो बंद है लाइट, बाकी नाइट के टाइम पे काफ़ी खूबसूरत लग रहा था देखने में। और ये कुछ बाहर का भी मौसम है। शिवरात्रि की वजह से यहाँ हर जगह पे लाइट वाइट लगाया गया है। यहाँ बैजनाथ में ही पापड़ोला रेलवे स्टेशन है, वहाँ से train Journey करेंगे। पहले तो सोचे थे जोगिंदर नगर से करेंगे, बट जोगिंदर नगर में मुझे ठहरने के लिए धर्मशाला नहीं मिला, तो वहाँ से यहाँ हम आ गए बैजनाथ। 22 किलोमीटर का डिस्टेंस है, 40 रुपया लगा था भाड़ा।
चलिए चलते हैं पापड़ोला। सामान लेके चढ़ने उतरने में बस में काफ़ी प्रॉब्लम होता है, खास करके जब कम डिस्टेंस तय करना हो। चलिए आ गए हम पापड़ोला। ट्रेन का भी अभी कोई पता नहीं है कितने बजे है। चलते हैं रेलवे स्टेशन। अभी तो यहाँ पे चाय दुकान सब भी नहीं खुला है, हो सकता है रेलवे स्टेशन पे हो चाय दुकान। बेसिकली बैजनाथ से जो है वो ट्रेन सब ज़्यादा चलता है। वहाँ जोगिंदर नगर से तो एक ही ट्रेन आता है यहाँ तक, बाकी यहाँ से दिन में और भी ट्रेन है जो आगे जाता है। अब कहाँ तक जाता है ये भी मुझे आइडिया है नहीं। पहले तो पठानकोट तक जाता था, बट अभी पठानकोट तक जाता नहीं है। उधर पठानकोट साइड में एक जगह पे पुल टूट गया है, जिसके वजह से पठानकोट ट्रेन जा नहीं रहा है। जब हम Himachal में एंटर किए थे तो पठानकोट से ही पता किए थे हम। प्लेटफॉर्म पे तो एक भी लोग नहीं है भाई। काफी पुराना रेलवे स्टेशन है। जब हम इसके बारे में थोड़ा बहुत रिसर्च कर रहे थे तो पता चला था कि ये रेलवे स्टेशन अंग्रेजों के टाइम का ही है, अंग्रेज ही बनवाए थे, उसी टाइम का है। बाकी काफी क्लीन है, काफी क्लीन जगह है, साफ सफाई का अच्छा ध्यान रखा गया है। अभी तो काउंटर बंद है पूछताछ का और कोई है भी नहीं है। यहाँ पे जितना भी ट्रेन चलता है सब 4 बोगी का ही। यहाँ पे पटरी के बीच का डिस्टेंस भी बहुत कम है। बेसिकली ये छोटी लाइन है क्योंकि पहाड़ों में क्या होता है ना, काफी ज्यादा टर्निंग रहता है कहीं कहीं पे, तो ज़्यादा बोगी लेके ट्रेन चल नहीं सकता। काफ़ी सन्नाटा है, लोग हैं नहीं, मॉर्निंग का टाइम है इसके वजह से, बट काफ़ी क्लीन रखा गया है प्लेटफॉर्म को। हम भी अपना बैग यहाँ रखे हैं। एक्चुअली मैं जहाँ से हूँ वहाँ भी पहले ये छोटी लाइन की ट्रेन चलती थी, बट वहाँ पे 4 बोगी नहीं, कम से कम 8 या 10 बोगी लगी होती थी। तो वो जर्नी हम किए हैं ट्रेन का बचपन में काफ़ी ज़्यादा, लेकिन वो ट्रेन इतना खूबसूरत जर्नी नहीं दिखलाता था क्योंकि वो एक गांव या आप कह सकते हैं टाउन से होते हुए जाता था। बट ये ट्रेन जो है ये पहाड़ों से होके जाता है। काफ़ी ज़्यादा लोग हमको बताए हैं इस train Journey के बारे में कि अगर आप Himachal आए हो तो ये train Journey करके एक बार आप देखना Himachal को। यहाँ पे जितना जगह जाना था उतना जगह तो चली गए, कहीं कहीं तो नहीं भी जाना था वहाँ भी चले गए। ऊपर पहाड़ों पे धूप निकला हुआ है बट नीचे अभी तक धूप आया नहीं है। जगह मुझे काफ़ी अच्छा लगा Himachal. यहाँ पे तो हम पिछले 8-10 दिन से मतलब ट्रैवलिंग कर रहे हैं, मस्त वाइब है यहाँ का। इस समय चाय मिल जाता तो मज़ा ही आ जाता। चलिए अभी तो कोई है नहीं, कोई आता है स्टेशन मास्टर या टिकट काटने वाले तो उनसे ट्रेन का टाइमिंग पता करके फिर train Journey यहाँ से करते हैं। देखते हैं कहाँ तक हमको ये ट्रेन ले जाती है, जहाँ तक जाएगी वहाँ तक चलेंगे, उसके बाद वहाँ से फिर पठानकोट निकलेंगे। अब सनराइज हो रहा है, थोड़ा देर में अच्छा खासा धूप निकल जाएगा। ये बोगी देखिए, ये शो ऑफ के लिए रखा है। ये वैसा लग रहा है जैसे फिल्मों में ना होता है क्वीन वगैरह के लिए, सेम वैसा ही बोगी है। क्या पता अटैच्ड भी होता हो, बट मुझे नहीं लगता है, जैसा देख रहे हैं हम, मुझे लगता है ये बस शो ऑफ के लिए रखा हुआ है। अक्सर हम फिल्मों में देखा करते हैं ऐसा बोगी। चलिए अभी लोग आना शुरू कर दिए हैं, देखते हैं कब है ट्रेन, फिर निकलते हैं यहाँ से। ट्रेन तो है 3 बजे, तब तक यहीं बैठते हैं, होगा तो थोड़ा देर बाद जाएंगे ऊपर, खाना वाना खा के आ जाएंगे। अभी तो समय हो रहा है 9:30।
6 hours later.
Finally इतना देर वेट करने के बाद अब जाकर ट्रेन आके लगा है यहाँ पे। सुबह आए थे 7 7:30 बजे आए थे, तब से बैठे हैं प्लेटफॉर्म पे। अभी 2:30 बज चुका है, अब चल के टिकट लेते हैं और फिर निकलते हैं। नेट 3 बजे यहाँ से ट्रेन निकल चलेगी और ये ट्रेन नूरपुर तक जाएगी, पठानकोट तक तो नहीं जा रही है, नूरपुर तक जाएगी। पूछे हैं यहाँ से तो पता चला है कि 8:30 बज जाएगा मुझे नूरपुर पहुँचते पहुँचते। एक्चुअली मुझे ये train Journey करना था इसलिए हम रुक गए, नहीं तो हम मॉर्निंग में निकल जाते हैं। पता नहीं इस ट्रेन के अंदर में लैट्रिन बाथरूम सब भी है कि नहीं। एक नूरपुर के लिए दीजिएगा। 160 रुपये। 60 ये लीजिए। ज़्यादा पैसा नहीं लगता यहाँ छोटी लाइनों का ट्रेन का, 4-5 घंटा का जर्नी है। ये इधर बाथरूम है और ये कुछ ऐसा है बोगी। इस तरफ भी है एक बाथरूम। हर चीज़ है बट चार्जिंग सॉकेट नहीं है, नहीं तो हम सोचे थे 4-5 घंटा इसके अंदर बैठेंगे, थोड़ा बहुत लैपटॉप पे एडिटिंग कर लेंगे। मेरा लैपटॉप का बैटरी ख़राब है तो बिना चार्ज में लगाए यूज नहीं कर पाते हैं। चलिए कोई नहीं, थोड़ा सा व्यू वगैरह ही देखेंगे रास्ते का। काफ़ी एक्साइटेड थे इस train Journey के लिए हम। यहाँ से क्या खूबसूरत दिख रहा है बाहर का व्यू। अभी तो जंगल के इलाका में है, पूरे जंगल में है अभी।
ये पालमपुर रेलवे स्टेशन है। समय तो 3:45 हो गया है, 3:45 के आसपास हो गया है। काफ़ी क्लीन है, साफ सफाई काफ़ी ज़्यादा है प्लेटफॉर्म। फाइनली हम पहुंचने वाले हैं, अंधेरा हो चुका है, बस आ ही गए हैं। चलिए फाइनली ये train Journey कंप्लीट हुआ Himachal का। अब निकलते हैं Himachal से हम। तो ये train Journey 100 किलोमीटर का था। बैजनाथ पापड़ोला में हम बैठे थे 3 बजे और यहाँ पे अभी 9:15 बजे छोड़ा है। काफ़ी अच्छा सफ़र था, बट ज़्यादा नहीं हम देख पाए क्योंकि रात हो गया, 6 बजे के बाद तो अंधेरा हो गया। हमें सुबह का ट्रेन लेना चाहिए था। चलिए चलते हैं पहले यहाँ बस स्टॉप, फिर वहाँ से हम बस लेके पहुँचते हैं पठानकोट। अब मुझे यहाँ से जम्मू जाना है। ऑनलाइन देखे हैं तो एक ट्रेन तो है 4 बजे के आसपास, 3-4 बजे के आसपास जो जम्मू तक जाता है। फिर जम्मू चले जाएंगे और जम्मू से देखेंगे कटरा के लिए, क्योंकि मुझे वैष्णो देवी जाना है। अभी तक हम खाना भी नहीं खाए हैं कुछ। और एक बात और है कि Himachal के अंदर हम जितना दिन थे यहाँ पे, जहाँ भी हम खाना खाए, एक चीज़ हम कॉमन देखे हैं, हम आप लोगों को बता नहीं पाए कि यहाँ पे खाना के साथ आपको कढ़ी मिलेगा ही मिलेगा। हर जगह पे जहाँ भी हम खाना खाए, चाहे गुरुद्वारा में या किसी होटल में, हर जगह खाना में जो भी हो, लेकिन साथ में आपको कढ़ी मिलेगा ही मिलेगा। चलिए निकलते हैं यहाँ से, चलते हैं बस स्टॉप। train Journey तो काफ़ी अच्छा रहा। यहाँ तो अंधेरा है तो कुछ दिख नहीं रहा है, वहाँ कुछ लोग हैं। चलते हैं यहाँ से पठानकोट। अब मे भी हो सकता है कभी फिर से Himachal आएंगे तो ये train Journey करेंगे। इस बार तो सिर्फ आधा ही सफ़र का मज़ा ले पाए। बस यहीं आती है क्या?
आएगी।
बस यहीं आती है ना?
हाँ,
स्टॉप यही है ना बस स्टॉप?
स्टॉप तो हैगा, देखो बस रोकता है कि नहीं रोकता।
रोकेगा ही।
20 minutes later.
तो फाइनली अभी हम पठानकोट जंक्शन पहुँचे हैं। अभी तो समय हो गया है 10:15। यहाँ आने के बाद ट्रेन का पता किए हैं जाके, तो मॉर्निंग के 4 बजे है। हम ऑनलाइन भी चेक किए थे तो मॉर्निंग में 4 बजे ही ट्रेन दिखाया था जम्मू के लिए। जम्मू तवी एक्सप्रेस है। उसके बाद एक DNU भी है जो शायद 4:30 या 5 बजे के आसपास जाता है, लेकिन हम 4 बजे वाली से निकल लेंगे। अभी तो 10 ही बज रहा है, काफ़ी समय है हमारे पास। स्टेशन पे आके वेट करेंगे। फ़िलहाल चलते हैं कुछ यहाँ पे खाना वाना खा लेते हैं, खाना खाए नहीं है। यहाँ पे सामने एक होटल है।
8 hours later.
चलिए अब निकलते हैं, चलते हैं जम्मू। अभी मौसम फ्रेश नहीं हुआ है, कौन से बोगी में बैठना होगा हमें। तो फाइनली अभी हम वैष्णो देवी पहुंच चुके हैं। एक्चुअली यहाँ हम पहुंचे 12:30 बजे के आसपास। अभी तो समय हो रहा है 6:30। यहाँ आते ही इतना ज़्यादा हमें थकान हो गया, इतना ज़्यादा कि हम आते ही बैग रख के सो गए रूम लेके। अभी उठे हैं तो नहाए वहाए हैं, फ्रेश हुए हैं। फ्रेश होने के बाद कपड़ा ढूंढ रहे थे, पूरे बैग में एक भी कपड़ा मुझे नहीं मिल रहा था साफ, सारा गंदा हो रखा है। एक्चुअली अब मेरे ट्रिप का एंड एंड भी हो रहा है, तो इसलिए कोई भी कपड़ा साफ बचा नहीं है। एक झोला में 2-3 कपड़ा बचा था साफ, तो वही अभी पहने हैं। तो हम कल बैजनाथ पापड़ोला से 3 बजे का ट्रेन लिए थे, मुझे याद है। एक्चुअली हम 7 बजे ही पहुंचे थे, क्योंकि मुझे बताए थे धर्मशाले वाले भैया कि 7:30 बजे ट्रेन है, लेकिन बैजनाथ पापड़ोला से मॉर्निंग का 6 बजे ही ट्रेन था, तो वो तो नहीं ले पाए हम। 3 बजे का ट्रेन लिए तो 2-3 घंटा का जर्नी देखे हैं, अच्छा व्यू देखे हैं, जो कि आप लोग देखे भी होंगे। बाकी मुझे लगता है कि अगर 6 बजे का मैं लेता मॉर्निंग वाला तो शायद सनराइज भी देख लेता train Journey में, और उसके बाद जो अच्छा खासा व्यू है पूरे सफर का देखता। कोई नहीं, मे बी नेक्स्ट टाइम अगर Himachal जाते हैं तो जरूर वो जर्नी करेंगे फिर से, क्योंकि मुझे लगता है कि उधर का train Journey काफी खूबसूरत होगा। सबसे खूबसूरत तो बता रहे थे वहाँ के लोग कि बैजनाथ पापड़ोला से लेके जोगिंदर नगर तक के बीच का जो सफर है वो है। बट कोई नहीं, 2-3 घंटा का तो हम देखे, बाकी उसके बाद तो 6 बजे के बाद नाइट हो गया तो देख नहीं पाए। तो हम कल जब पठानकोट में नाइट में पहुंचे थे तो वहाँ पे नाइट में तो ट्रेन थी नहीं, मॉर्निंग के टाइम में 4 बजे ट्रेन थी। तो हम तब तक क्या किए, पठानकोट स्टेशन पे सो गए। अब हम उठे 5 बजे, तब तक ट्रेन निकल चुकी थी। फिर हम पठानकोट से पठानकोट कैंट गए और वहाँ से 60 रुपये का टिकट लेके फिर हम यहाँ आए। तो मुझे याद है कि हम वहाँ से निकले थे 6 बजे, हाँ 6 बजे के आसपास हम निकले थे पठानकोट कैंट से, और जम्मू तवी पहुँचे थे 8, 8:15 में। फिर 10:30 या 10:15 के आसपास हम निकले थे जम्मू तवी से, और यहाँ पहुँचे थे 12, 12:30 बजे तक। हाँ 12, 12:30 बजे तक हम यहाँ श्री माता वैष्णो देवी तक पहुँच चुके थे।
यहाँ आने के बाद ये एक होटल है, यहाँ पे उसी में रूम लिए हैं। 500 का मुझे पड़ा है। वैसे मुझे एक ही दिन रहना है और नहाना वगैरह भी था, तो धर्मशाला में क्या होता है कि पानी गर्म मिलता नहीं, इसके वजह से हम यहाँ ले लिए हैं। चलिए कोई नहीं, इस वीडियो में तो हम आप लोगों को ज़्यादा कुछ दिखा नहीं सके, वही जर्नी ही दिखलाए हैं। Himachal का आपको train Journey दिखलाए हैं, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगा। अगर मैं मॉर्निंग का 6 बजे का train Journey करता तो ज़्यादा खूबसूरत होता, क्योंकि दिन का सारा जर्नी होता तब। बट कोई नहीं, मुझे पता नहीं था कि 6 बजे ही ट्रेन है। ये ट्रिप मेरा अब एंड एंड पे आ गया है। अब यहाँ से हम कल माता वैष्णो देवी का दर्शन करके निकलेंगे, फिर चलेंगे पंजाब की तरफ। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, बाकी मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। ये देखिए माँ का दरबार, क्या खूबसूरत लग रहा है यहाँ से देखने में।
साचा है तेरा दरबार माता, झूठा ये सारा संसार माता।